सो, आज हम लोग आए हैं इंस्टॉलेशन के लिए, जिसमें हम लोग एक सौ पैंसठ वाट का दो solar panel को यूज़ करने वाले हैं एक्साइड का, और 850 बीए का एक solar inverter. और यहाँ से जो है ये टाटा स्टील दिखता है, ये जामशेदपुर में साक्षी का लोकेशन है। और यहाँ ये सब्जी मंडी है, यहाँ सब्जी मंडी पे solar system को लगाया रहे दुकान पे। सो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है technical plus masti में और मैं संजय। सो दोस्तों, आप अगर इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे, ताकि मैं जो भी नए नए वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं स्ट्रक्चर को, क्योंकि स्ट्रक्चर पहले हम लोग यहाँ पे फिक्स करेंगे, solar panel वगैरह लगाएंगे। तो नट बोल्ट वगैरह सारा कुछ जो है हम लोग ज़मीन पे डाल दिए और जहाँ पे जितना नट बोल्ट लगेगा सब अलग-अलग कर देते हैं, ताकि हमारा काम जो है वो जल्दी हो जाए। और ये स्ट्रक्चर जो है ये गैल्वेनाइज्ड है और ये दो पैनल का स्ट्रक्चर है जो एक सौ पैंसठ वाट का एक सौ सोल सॉरी Exide solar panel का है। और अभी हम लोग जो है दो ही आदमी हैं और इन्वर्टर जो है हमारे पास अभी आया नहीं है। इन्वर्टर को हम मंगाए, मेरे पास में स्टॉक ख़त्म हो गया था तो दूसरे से इन्वर्टर को मंगाए हैं, लाने गया है बंदा। तो इन्वर्टर अभी लाने गया, इन्वर्टर लेके आएगा, उसके बाद हम लोग जो है कनेक्शन करेंगे। तो अभी हम लोग आगे का ले, आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि आपका साउथ डायरेक्शन किधर है। तो साउथ डायरेक्शन देख के आपको साउथ डायरेक्शन की ओर जो है आपका पैनल का मतलब डाउन होगा, साउथ डायरेक्शन की ओर आपका पैनल लगने वाला है। फेस जो होगा वो साउथ डायरेक्शन में होगा। अब ये आप सबसे पहले तो आपको स्ट्रक्चर को जो है रेडी कर लेना है। तो स्ट्रक्चर जो है बहुत ही इजीली आप फिक्स कर सकते हैं। बहुत सारे कमेंट्स भी आ रहे थे कि स्ट्रक्चर फिट करते समय भी वीडियो बनाएं, तो ये स्ट्रक्चर पूरा फिट करते समय इसका पूरा फुल वीडियो यहाँ पे बना रहे हैं। और ये जो सिस्टम लग रहा है ये दुकान पे लग रहा है, एक दुकान है, ज्वेलरी, ज्वेलर दुकान है, मतलब ज्वेलरी दुकान है, मंडी के बगल में एक दुकान है, एरिया पड़ता है सब्जी मंडी में ये।
तो यहाँ एक छोटा सिस्टम लगाने से इनका जो है काम हो जाएगा। और यहाँ पे एक 100AH का बैटरी हम लोग लगा रहे हैं। तो हमारा जो है फाइनल हो चुका है, लेग वगैरह सब लग चुका है। अब जो है परलिन लग रहा है, राफ्टर वगैरह सारा कुछ को जो है लगा दिए हैं। अब इसके ऊपर जो है दो पैनल लगाएंगे। सबसे पहले सबको नट बोल्ट जितना भी है सबको टाइट कर लेना है। और अभी जो है इसका नीचे फाउंडेशन को जो है अभी जाम नहीं करेंगे। सबसे पहले तो हम लोग solar panel को जो है इस पे फिक्स करेंगे और उसके बाद जो है नीचे फास्टनर वगैरह मार के इसको फिक्स करेंगे बेस को, क्योंकि solar panel लगाते समय थोड़ा सा अगर होल मैच ना करे तो इधर उधर घसकाना पड़ता है या नट बोल्ट को खोलना पड़ता है। तो अभी टाइट वगैरह नहीं करेंगे और नीचे से भी जो है बेस को उसको जाम नहीं करेंगे। और ये solar panel जो है 165 वाट का है, एक साइड का solar panel, दो solar panel है और inverter जो है 850 VA का है। और बैटरी जो है वो 100 एम्पियर का Exide solar tubular battery हो, आपको हम दिखाएंगे और इसका कनेक्शन वगैरह सारा कुछ दिखाएंगे। तो ये सिस्टम आप दुकान में भी लगा सकते हैं और इसको आप घर पे भी लगा सकते हैं अगर आपका लोड वगैरह कम हो तो। एक पंखा या दो पंखा आप आराम से इससे आप जो है चला सकते हैं। 2-3 बल्ब इससे आप चला सकते हैं। इसको जो है बढ़िया से टाइट कर लेना है ताकि लूज ना रहे और ये उड़ ना जाए। हवा वगैरह चलता है और ये ओपन प्लेस है। सो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा लास्ट में ये वीडियो कैसा लगा और पूरा कंप्लीट वॉच कीजिएगा वीडियो को, तभी आपको जो है समझ में आ जाएगा कि प्रोसेस वाइज क्या-क्या करना पड़ता है। सबसे पहले अब मेन होता है इसका कनेक्शन का। कनेक्शन में बहुत सारे लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं कि कनेक्शन इसका कैसे करना है। तो कनेक्शन भी आपको जो है हम बताएंगे किस तरह से करना है और किस तरह से नहीं करना है और क्या इसमें लाइटिंग अरेस्टर देना ज़रूरी है, ज़रूरत है या नहीं है। तो ये छोटा सिस्टम है, यहाँ पे आप नहीं भी दे सकते हैं और दे दिए तो अच्छा है कि आपके वहाँ नज़दीक में कहीं भी लाइटिंग वगैरह जो है नहीं गिरेगा। तो फाइनली हमारा जो है स्ट्रक्चर जो है वो रेडी हो गया, स्ट्रक्चर फिट हो गया है।
तो अभी हम लोग जो है solar panel को रेडी करते हैं। तो एक साइड में आपको जो है इस तरह से आपको वायर लगा हुआ नहीं दिखेगा, तो आपको जो है इस तरह से वायर लगाना और एम सी फोर कनेक्टर लगाना। और हमारा पैनल जो है एक साइड का है और ये 160 वाट का है। सॉरी, इससे पहले मैं जो है एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ कर रहा था। 165 वाट का जो होता है वो UTL में होता है, एक साइड में 160 वाट का है, तो उसके लिए सॉरी। तो 160 वाट का दो पैनल अभी हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं। तो ये जो है ये पहला पैनल को जो है हम लोग इंस्टॉल कर रहे हैं। तो हमारा inverter भी आ गया, हमसे हमने जो इससे inverter मंगाया वो भी आ गए, तो उनको भी ऊपर बुला लिया थोड़ा सा हेल्प कर देने के लिए, ताकि जो है काम जल्दी हो जाए। तो आए हैं भैया हम लोगों का साथ देने के लिए। अब यही ला के दिए हैं हम लोगों को inverter, क्योंकि मेरे पास में जो है inverter ख़त्म हो गया था तो इनसे inverter लिए हैं। तो ये inverter पहुंचाने आए थे, तो ये देखने भी आ गए कि कैसे लगा रहे सिस्टम। और ये दूसरा पैनल जो है मैं लेके जा रहा हूँ और इस दूसरे पैनल को भी यहाँ पे लगा देंगे। तो inverter और एम सी फोर कनेक्टर इन्हीं से मंगाए, टू इन वन कनेक्टर लगाए हैं, क्योंकि यहाँ पैनल का जो कनेक्शन होगा वो पैरेलल में होगा। पैरेलल मीन्स बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आता पैरेलल क्या है, सीरीज क्या है। अब आपको हम बता दें कि पैरेलल दोनों solar panel का पॉजिटिव एक ही में जाएगा, वो हो गया पैरेलल, मतलब पॉजिटिव एक जगह और नेगेटिव एक जगह, उसको हम लोग पैरेलल कहते हैं। सीरीज पॉजिटिव और नेगेटिव को सीरीज कहते हैं। जैसे एक पैनल का पॉजिटिव और दूसरे पैनल का नेगेटिव को लिया और उसको जो है आपस में कनेक्ट कर दिए, तो उस कनेक्शन को जो है हम लोग सीरीज करते हैं। पर यहाँ पे हम लोग जो है पैरेलल कनेक्शन करने वाले हैं, ताकि इनका जो है एम्पियर जो है वो ज़्यादा मिले। तो आज का वेदर भी जो है काफ़ी अच्छा है, धूप वगैरह कुछ नहीं है, थोड़ा सा ठंडा ठंडा मौसम है और काम करने में मज़ा आ रहा है। तो चारों तरफ आपका जितना भी नट बोल्ट है सबको आप इस तरह से नीचे फिक्स कर दे, टाइट कर दे, ताकि वो हवा वगैरह में उड़े नहीं। और ये भैया चेक करके देख रहे हैं। तो फाइनली हमारा जितना भी नट बोल्ट था सबको हम लोगों ने जो है टाइट कर दिए हैं, ऊपर का कर रहे हैं। और पैनल का चारों तरफ का नट बोल्ट को भी जो है टाइट कर देना है।
और इस सिस्टम से आप जो है फ़ैन वगैरह, टीवी वगैरह आप भी यूज़ कर सकते हैं, छोटा सिस्टम। आपको थोड़ा सोच समझ के लिए तो ये सिस्टम जो है दुकान के लिए बेस्ट है, ये आप दुकान में लगा सकते हैं। और वो भैया आए हैं, वीडियो बना रहे थे। और यहाँ पे खा काफ़ी जो है हम लोगों को टाइम लग रहा है, क्योंकि मटेरियल जो है हमारा अभी सिविल मटेरियल भी हमको यहाँ पे लाना है, क्योंकि उसका नीचे फाउंडेशन जो है फास्टनर करने के बाद उसको जाम करना होगा। अब इसको जो आप पैनल का नट बोल्ट जो है उसको भी बढ़िया से टाइट कर दे ताकि वो हिले उले नहीं। तो हमारा जो है फाइनली पैनल का भी टाइट कंप्लीट हो चुका है। अब हमारा पैनल जो है वो लग के रेडी हो गया है और नीचे फास्टनर भी किए हैं। और आपको वापस से दिखा देते हैं यहाँ का लोकेशन जो है काफ़ी अच्छा है। ये सब्जी मंडी है ये। यहाँ अंदर में जो है इस तरह से शेड बना हुआ है, इसका नीचे जो है सिर्फ सब्जी का दुकान आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे फल दुकान वगैरह सारा कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा। और ये टाटा स्टील है जिसका धुआं जो है ऊपर की ओर जा रहा है आसमान में। और ये इसको हम लोग साक्षी के नाम से जानते हैं। यहाँ पे होटल्स वगैरह है। तो जितने भी ले गए सब में जो है हम लोगों ने फास्टनर से भी इसको हम लोग फिक्स कर दिए हैं। ये हमारा ड्रिल मशीन और इसको टाइट कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं टू इन वन कनेक्टर को हम लोगों ने यूज किया है। ये मेल कनेक्टर फीमेल कनेक्टर दोनों है। अब यहाँ से आपका एक नेगेटिव का पॉइंट चला जाएगा, एक पॉजिटिव का चला जाएगा, जो कि इन्वर्टर में जाके कनेक्ट होगा। तो इन्वर्टर में कैसे कनेक्ट होगा वो भी आपको हम दिखाएंगे। अब इसका नीचे ये जो फिक्स किया हम लोग, इसको भी हम लोग को जो है ढलाई करना है ताकि ये और भी मजबूत हो जाए। तो इसको हम लोग ढलाई करके चलते हैं एक ही बार नीचे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से ढलाई किए तो यहाँ पे जो है फ्रेम वगैरह नहीं मिला है जिससे हम लोग स्क्वायर टाइप का बनाते, तो कार्टून था, कार्टून का सहारा से इस तरह से हम लोग जो है ढलाई कर दिए और ये फिक्स हो गया है। अब हम लोग आते हैं नीचे जहाँ पे हम लोग इन्वर्टर बैटरी लगाएंगे। तो ये हमारा बैटरी है एक्साइड का जो 100AH का है और ये solar tubular battery, Exide solar tubular. आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे 12 volt 100AH C ten rating का बैटरी है। यहाँ पे 60 मंथ वारंटी आपको देखने को मिलेगा। और ये इनका दुकान है जो सोनार दुकान है। और ये यूटीएल का हेलियक, यूटीएल सोलर हेलियक जो है 850 VA का, इसका मॉडल है 1050। इसको हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं 12 वोल्ट में।
और ये इन्वर्टर का बैक साइड है, ये जो दोनों वायर है रेड एंड ब्लैक, ये दोनों वायर बैटरी में जाके कनेक्ट होगा, पॉजिटिव और नेगेटिव में। ये दोनों वायर जो है बैटरी में जाके कनेक्ट होगा, नेगेटिव और पॉजिटिव। तो बैटरी को आपको देख के जो है कनेक्ट कर देना है, क्योंकि अभी जो है अकेले हैं, कैमरा पकड़ने वाला कोई नहीं है, तो कनेक्शन खुद से करना है। तो और यहाँ पे एसी इनपुट, ये जो टॉप है इससे आप जो है एसी इनपुट दे सकते हैं। कभी अगर आपका ग्रिड आए तो आप ग्रिड का कनेक्शन दे सकते हैं, ग्रिड से भी आप अपने बैटरी को जो है चार्ज कर सकते हैं। और यहाँ पे solar का नेगेटिव और यहाँ पे पॉजिटिव का केबल को आपको लगा देना है, और यहाँ पे आउटपुट, और ये कूलिंग करने का फैन है। और यहाँ पे इसका डिटेल्स दिया हुआ है, डीसी वोल्टेज वगैरह सारा कुछ है, मॉडल वगैरह सारा कुछ। तो भैया का लगाने का यहाँ पे रीज़न ये है, इस सिस्टम को लगाने का रीज़न है क्योंकि यहाँ पे जो है जुस्को लाइन है, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन बिजली रहता है, कोई दिक्कत है नहीं मार्केट में। तो ये जो है बिजली से हो चुके थे परेशान बिल भर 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 के, इसीलिए जो है ये सिस्टम लगा लिए ताकि इनका बिल का कोई झंझट ही ना रहे। तो हम लोगों ने जो है फाइनली इन्वर्टर का कनेक्शन कर दिए हैं और solar panel का भी जो है इन्वर्टर में ला के कनेक्शन कर दिए हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, अभी हम लोग जो है कनेक्शन कर दिया और इनका लोड देख सकते हैं बैटरी पे कितना परसेंट है, अठारह परसेंट है। और इसका बूस्ट चार्जिंग मोड जो है ऑन कर देते हैं, तो थ्री टाइम कंटिन्यू प्रेस करेंगे तो इसका बूस्ट चार्जिंग जो है वो ऑन हो जाएगा। हम देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे 4.4 एम्पियर से जो है एसपीवी को चार्ज कर रहा है, क्योंकि अभी वेदर जो है पूरा डाउन हो चुका है, मैन एबसेंट है। तो ये आपको डिस्प्ले में आपको सारा कुछ दिखता है, आपका जनरेशन वगैरह, लोड वगैरह। तो ये काफ़ी अच्छा इन्वर्टर है Utl heliac। तो आप अगर एक छोटा सिस्टम लगाना चाहते हैं तो ये बेस्ट सिस्टम है। अब आते हैं बैक साइड में, बैक साइड में इसका कनेक्शन कैसे हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं solar panel का। तो ये नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों को लगा दिए हैं, यहाँ से आउटपुट है। और बैटरी का क्या आपका तो पहले ही बता दिया कनेक्शन कैसे हुआ है। अब ये बैटरी का पॉजिटिव में पॉजिटिव रेड वाले को लगा दिए और नेगेटिव में ब्लैक वाले को लगा दिए हैं। और बैटरी का इंडिकेटर जितना भी है, वाटर लेवल का गेज है, उसको भी लगा दिए हैं। अब ये सिस्टम हमारा बन के रेडी हो चुका है। सो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।